नमस्कार में प्रियर अंजन और आज की इस एपिसोड में ट्राइडेंट स्टॉक को डिसकस करेंगे आज बजार के आउटलूक देखेंगे तो थोड़ा बहुत पोजेटिव के तरफ ही दिखा लेकिन ट्राइडेंट में 5% की गिरावट दिखी आखिर क्या ये गिरावट ए या थ्रेड है इसको समझना as a retail trader काफी important होता है इसके quarterly numbers को already हमने discuss करा था और आपसे कहा था कि यहाँ पे देखेंगे इसका thumbnail क्या था कि यहाँ देखेंगे कि Trident जो है क्या फिड से 20 होगा आखिर मैंने ऐसा क्यू कहा इसके नीचे के कारण को देखेंगे कि Trident के Q4 के result काफ expectation होता ही है तो आगे के trend को समझे इससे पहले premium telegram को join करें description के links account open करें वीडियो पसंदाए तो दोस्तों में जरूर share करेंगे इसके quarterly numbers काफी pathetic रहे थे काफी वैसे तो यह अपने sector का leader है सबसे बरा market cap का यहाँ देखेंगे 20,000 करूर का है इसके नीचे ही सभी stock है लेकिन इसक यह थोड़े बहुत जो sales हैं वो तो ठीक ठाक रहा था लेकिन चुकी lower यहाँ पहले company के जो OPM हुआ करता था वो 21, 24, 26% अभी देखेंगे लगबग लगबग highest recent के highest बाले जून 2021 के quarterly number से 50% down हो चुका है जिसके कारण इसकी profitability जो है वो लगबग लगबग 56, 60% downtrend रहा यह एक बड़ा कारण रहा इसके साथ हमने देखा कि जो FI और DI है यहाँ FI ने थोड़े खरीदे प्रमोटर एजटीज है डियाई ने nominal घटाया और public की भी holding घटी है इवन DI ने थोड़ा बहुत एक बिट करा हुआ है और recent के technical trend तो वीक ही रहे हैं यहाँ अगर technical trend भी देखेंगे तो trend इसके वीक ही रहे हैं अब मेरे क्या व्यूज हैं तो पहली बात यह समझे कि 80 पैसा per share का इस stock ने dividend declare करा है और 500 करोर company fundraise कर रही है यहाँ देखेंगे तो 0.36 यानि 36 पैसे per share dividend कमपनी ने declare करा है जिसका record date आप 28 मई समझे 28 मई से पहले आपकी अगर holding होती है तो 0.36 पैसे per share आपको dividend मिलते दिखेंगा लेकिन technical trend काफी वीक है यहाँ देखेंगे तो technical trend यहाँ से एक V-shape recovery आई लेकिन again previous resistance से ही resistance बना यहाँ support तो दिख रहा है लेकिन momentum यहाँ थोड़ा missing है इसको मैं एक बार weekly time frame पे करूँ तो आप better समझ पाएंगे मैं चाहूंगा कि इस समय आपको बिल्कुल ignore करना चाहिए RSI is around at 46 लेकिन जो technical trend है यहाँ देखेंगे जो trend है एक बार मैं आपको technical trend दिखाऊं यह देखेंगे कि higher high higher low का trend तो है लेकिन इस trend में क्या है कि यह अपने support पे है और support पे हम कब खरीते हैं जब हमा कि अगर 48 नहीं भी तो minimum यह वाला जो level है यानि 41 के level को breakout कर लेने दें तभी momentum catch करेंगे अगर यह 48 के level 41 के level को breakout कर देता है फिर हमारा जो target होगा वो आएगा 48 56 और 72 प्लस as of now stock is looking weak और यहाँ पे वही खर देंगे जो निवेसक हैं यह एक range में है इस range को minimum breakout करने दे momentum वाले यहाँ वही कर देंगे जो इस range पुरा ही range है एक बार false breakout हुआ भी sustainability range में आया यह continuous resistance बना है तो consolidated zone या lower level पे वो खरीता है जो निवेसक हो trader इस समय बिलकुल ignore करेंगे तो I hope य video informative रहाँ thank you for watching this video